नमस्ते दोस्तों, RealQuickAnalysis channel पर आप सभी लोगों का स्वागत है। चलिए अब जल्दी से हम चर्चा करते हैं अपने आज के RealQuickAnalysis की।
हमारी आज की वीडियो को स्पोंसर किया है राज जी ने, हमें सपोर्ट करने के लिए आपको धन्यवाद। जैसा कि हम सभी लंबे समय से इस बात की मांग करते आ रहे हैं कि इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरिंग की फील्ड में भारत ने आगे बढ़ना चाहिए। हाल के कुछ वर्षों में खासतौर पर मोबाइल मैन्युफैक्चरिंग को बल मिला है, लेकिन यह जमीनी सच्चाई हम सभी को पता है कि हमारे देश में अभी भी मोबाइल और अन्य इलेक्ट्रॉनिक्स प्रोडक्ट की असेंबली ही हो रही है। इसलिए सच्चे मायनों में ग्लोबल इलेक्ट्रॉनिक्स प्रोडक्शन हब बनने के लिए हमारे देश में इलेक्ट्रॉनिक्स पैसिव कंपोनेंट्स जैसे कि कैपेसिटर्स, रजिस्टर्स, इंडक्टर्स, एंटीना और मॉड्यूल का भी ग्लोबल स्केल पर प्रोडक्शन होना चाहिए। Taiwan की एक कंपनी है पीएसए वेल्सन टेक्नोलॉजी कॉरपोरेशन, जिसने इस सदी की शुरुआत में इन पैसिव कंपोनेंट्स के मास प्रोडक्शन के लिए एक के बाद एक बड़े प्लांट लगाए चीन में। जाहिर है यह वही समय था जब भारत वन चाइना की पॉलिसी का झुंझुना बजा रहा था और Taiwan की कंपनियां चीन में अपनी फैक्ट्री लगाकर दुनिया भर में एक्सपोर्ट करना चालू कर रही थी। Taiwan ने चीन को ग्लोबल फैक्ट्री बना दिया और हम बेवकूफों की तरह चीन के तुष्टिकरण में ही लगे रह गए। आज जो भारत में बेरोजगारी की समस्या की इतनी बात होती है, जरा आप इस समस्या को खोद कर देख लीजिए, इसकी जड़ में आपको चीन ही बैठा दिखलाई देगा। हाँ, यह बात और है कि बेरोजगारी के लिए जिम्मेदार है चीन, लेकिन इसका दोष धरा जाता है मोदी जी के सर पर। वैसे भी कोई आश्चर्य की बात नहीं, दुनिया में अपने आप को सबसे मैच्योर डेमोक्रेसी मानने वाले अमेरिका में हुए राष्ट्रपति चुनाव और कोरोना वायरस फैलाया चीन ने, लेकिन इस बीमारी को महामारी बनाने का दंड मिला डोनाल्ड ट्रंप को। एनीवे, मेन मुद्दे पर लौटते हुए आज ही टाइम्स ऑफ India अखबार में खबर छपी है कि Taiwan की company PSA Welson technology corporation Andhra Pradesh में 700 करोड़ रुपए का निवेश करने वाली है, जिससे भारत में ही पैसिव कंपोनेंट्स का उत्पादन चालू हो पाएगा। सबसे पहले तो आंध्र प्रदेश की सरकार को बधाई, क्योंकि उसने सिर्फ Taiwan से आने वाले निवेश को आकर्षित करने के लिए एक डेडिकेटेड डेस्क का विकास किया है ताकि Taiwan का आंध्र प्रदेश में रास्ता सुगम किया जा सके। हम सभी के ध्यान में है, आमतौर पर अभी Taiwan तमिलनाडु में ज़्यादा एक्टिव और केंद्रित है, इसलिए देखने में यह अच्छा लगता है कि अन्य राज्यों की सरकार Taiwan की कंपनियों को अपने यहाँ निमंत्रण दे रही है। आंध्र प्रदेश के इंडस्ट्रियल मिनिस्टर के अनुसार उन्होंने कई Taiwan की कंपनियों के साथ बातचीत चालू कर दी है और जैसे-जैसे प्रपोजल फाइनल होंगे इस बारे में अनाउंसमेंट भी किए जाएंगे।
इलेक्ट्रॉनिक्स कंपोनेंट्स के उत्पादन के साथ साथ आंध्र प्रदेश यह भी कोशिश कर रहा है कि Taiwan दुनिया भर में बाइसिकल के एक्सपोर्ट के लिए उनके प्रांत में उत्पादन करे। साथ ही साथ भारत में Taiwan के डायरेक्टर जनरल को आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री ने विश्वास दिलाया है कि वह Taiwan के इन्वेस्टमेंट को हर संभव सपोर्ट मुहैया करवाएंगे। नेताओं और मुख्यमंत्रियों के मुंह से यह बात सुनने में तो बड़ी अच्छी लगती है, लेकिन यह देखने लायक बात होगी कि आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री अपनी कथनी को कितना करनी में कन्वर्ट कर पाते हैं। हाल ही में जब India Taiwan ट्रेड टॉक्स की खबर अखबारों में चली थी तो चीन को बड़ी मिर्ची लगी थी। यह प्रशंसनीय है कि आंध्र प्रदेश सरकार India Taiwan ट्रेड डील का इंतजार किए बगैर ही आगे बढ़ चुकी है। जब Taiwan की कंपनियों ने चीन में प्लांट लगाए तो चीन ने बड़ी मलाई उड़ाई। अब जब Taiwan की वही कंपनियां भारत में फैक्ट्री लगा रही हैं तो चीन के पेट में दर्द पक्के से होगा। इसी बैकग्राउंड में कल खबर आई थी कि चीन से अपनी मास प्रोडक्शन कैपेसिटी को भारत में शिफ्ट करने के लिए जापान अपनी दो कंपनियों को फाइनेंशियल असिस्टेंट दे रहा है। हालांकि हम सभी ने यह सपना तो देखा था कि एक दिन ऐसा आएगा जब चीन से प्लांट भारत में शिफ्ट होंगे, लेकिन शायद ही कभी हमने यह कल्पना की थी कि इस सप्लाई चेन शिफ्टिंग के लिए जापान जैसे मितव्ययी देश सब्सिडी भी मुहैया करवाएंगे। मोदी जी के नेतृत्व में धीरे-धीरे ही सही, लेकिन प्रतिदिन हम सभी आगे बढ़ रहे हैं और यही प्रगति का प्रतीक है।
सो दोस्तों, ये था हमारा आज का एनालिसिस। आई होप आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई हो। यदि आपको ये वीडियो पसंद है तो लाइक करके आगे शेयर करना मत भूलिए। साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए और अब आप हमारे इस चैनल की मेंबरशिप भी ले सकते हैं। लास्ट में दोस्तों, इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत अधिक धन्यवाद।